Khabrain Abhi Tak से खास बातचीत में Kiran Choudhary का बयान सामने आया है। कांग्रेस नेता ने सरकार पर निशाना साधा है। ये बड़ी खबर इस वक्त Khabrain Abhi Tak से खास बातचीत में कांग्रेस नेता Kiran Choudhary की ओर से सरकार पर निशाना साधा गया है और सरकार पर निशाना साधते हुए Kiran Choudhary ने कहा है कि युवा परेशान है, बेरोजगारी बढ़ रही है, वायदे पूरे नहीं हो रहे हैं, BJP जुमले करती है। इसके साथ ही साथ एचपीएससी की भर्ती में गड़बड़ झाला सामने आया है, ये बात भी उनकी ओर से कही गई। उन्होंने कहा कि भर्तियों में फर्जीवाड़ा हो रहा है, इसकी जांच हाईकोर्ट के सिटिंग जज से करवाई जाए। एचएससी और एचएसएससी को बर्खास्त करना चाहिए, ये भी बात Kiran Choudhary की ओर से कही गई। साथ ही उन्होंने कहा कि विधानसभा में सभी मुद्दों को उठाएंगे। तो ये बड़ी बातें हैं जो कि Kiran Choudhary की ओर से कही गई हैं। खास बातचीत में क्या कुछ उन्होंने कहा है, सुनवाते हैं आपको।
हरियाणा विधानसभा का शीतकालीन सत्र 17 दिसंबर से शुरू हो रहा है और इस शीतकालीन सत्र में विपक्ष तमाम मुद्दों के साथ साथ HPSC भर्ती के अंदर जो गड़बड़ी रही है और साथ ही साथ कृषि कानूनों के बाद अब जो किसानों की मांग है उस मुद्दे को सड़क से लेकर विधानसभा तक जोर शोर से उठाने जा रहा है। हमारे साथ कांग्रेस की वरिष्ठ नेता Kiran Choudhary हैं, उनसे जानते हैं किस तरीके से इस बार विधानसभा के शीतकालीन सत्र में मुद्दे आप उठाने जा रहे हैं।
मुद्दे तो हर विधानसभा सत्र के दौरान हम जो हैं अहम मुद्दे जो जनहित के हैं और हरियाणा के विकास के सरोकार से ताल्लुक़ रखते हैं, हमेशा हम उठाते आए हैं और मैं तो बहुत ज़बरदस्त काम करती हूँ इन चीज़ों पे, आप जानते हैं। इस बारी भी जो है अभी मैंने आपको बताया कि HPSC का जो स्कैम हुआ है, इतना ज़बरदस्त स्कैम है, ये तो पूरी तरह से माफिया रिलेटेड स्कैम है और इस पे जो है किसी भी तरह से लीपा पोती नहीं करी जानी चाहिए, क्योंकि ये नौजवान बच्चों का की, की ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ करने वाली बात है। आज बेरोज़गारी जो है उसका आलम इतना है, सीएमआई की रिपोर्ट जो है वो मेरे ख्याल में बेरोज़गारी दर जो है वो 30.7 ऐसे कुछ आंकड़े हैं, मुझे पूरा ऐसे कुछ याद आ रहा है। तो हरियाणा मतलब अव्वल दर्जे के ऊपर आ गया है। कानून व्यवस्था इसके कारण जो है पूरी तरह से चरमरा जाती है। बेरोजगार बच्चा जो है वो घर में हताश होकर बैठा हुआ है। 28 से ज़्यादा, 28 के करीब जो हैं पेपर लीक हो चुके हैं। बहुत बड़े बड़े आरोप जो हैं एचएसएससी के चेयरमैन के ऊपर लग चुके हैं, उनके आला अधिकारियों के ऊपर, और HPSC के तो अभी आपने देखा ही, और जो इनके भी जो आला अफसर हैं वो जो हैं माननीय मुख्यमंत्री जी के उसमें एडी कैंप भी मेरे ख्याल में रह चुके हैं। फिर जो है ये सारी बातें जो हैं सरकार के नाकों तले ये सारी बात हो रही है, तो इसका मतलब तो ये कहीं ना कहीं बिल्कुल पूरी तरह से रॉट हो चुका है, रॉटन हो चुका है सारा काम। सो इसलिए इसके ऊपर जो है काम रोको प्रस्ताव लाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि चर्चा करनी चाहिए सरकार को कि ये हमारे युवकों का से जुड़ा हुआ मसला है, और युवकों से जुड़ा हुआ का मतलब उसकी पूरी ज़िंदगी से जुड़ा हुआ, आगे तक की ज़िंदगी से।
ये इसके ऊपर कि किस तरह से जो है इसके अंदर जो ये खराबी है इसको सही किस तरह से करा जाए, क्राइटेरिया किस तरह से सेट करा जाए कि अफसर जो हैं उसके अंदर किस तरह से आप उसके अंदर उनको निर्धारित करते हो, तो ये सारी चीजें इसकी पूरी चर्चा जब तक आप विधानसभा में नहीं करेंगे और इसकी पूरी तरह से इसकी जो है एक सिटिंग जज हाई कोर्ट की तरफ से जो है इसके ऊपर इंक्वायरी नहीं होगी तो ये लीपा पोती से कोई फायदा नहीं है। फिर तो वही का वहीं का वहीं बात मसला खड़ा रहेगा। अभी सात साल के अंदर इतना निकला है, आगे तीन साल में और देखिएगा क्या हाल होगा।
लेकिन एक बहुत बड़ा दावा इसके बावजूद भी सरकार कर रही है कि इससे पहले की सरकार में इस प्रकार के जो लोग थे वो धड़ल्ले से इस तरीके के फर्जीवाड़े को अंजाम दिया करते थे, लेकिन मौजूदा सरकार उन पर नकेल कस रही है, उन पर केस दर्ज किए जा रहे हैं, कार्रवाई की जा रही है। यहाँ इस प्रकार का कोई भी व्यक्ति उसे जीरो टॉलरेंस के साथ बख्शा नहीं जा रहा है।
देखिए, जुमले देने में, स्लोगन्स देने में बहुत बढ़िया है, जीरो टॉलरेंस करप्शन। आज करप्शन का वो आलम है कि कोई भी आप विभाग में चले जाओ, जो हालात हैं वो किसी से छुपे हुए नहीं है। पिछली सरकार पिछली सरकार की ये बात करते रहते हैं, पिछली बार भी सरकार इनकी थी, इस बारी भी सरकार इनकी है। अब ये कौन से पिछले साठ साल के, के कितनी बात करेंगे क्या आपके?
वही करते हैं, वही वही बात होती है।
नहीं, वो इसलिए करते हैं क्योंकि ये जो हैं अपने कार्यकाल में कुछ करने लायक नहीं रहे हैं। जब आपकी विफलताएं इतनी हो गई हैं तब आप पिछला पिछले बात की आप अलापते हैं। आपके पास लोगों ने आपको दस साल दिए हैं, उसमें आप करके करके दिखाइए कि आप क्या करने लायक हैं। आपने तो वो हाल बद से बदतर कर दिए हैं कि और जो सामने नजर आ गया है उसको उसके ऊपर भी आप लीपापोती करने की कोशिश कर रहे हैं।
मैडम आप क्या कहेंगे, रिमांड में साफ आया कि पांच एचसीएस जो हैं वो उन्हें प्री में क्लियर कराया, तेरह डेंटल सर्जन को क्लियर कराया, ये भर्ती रद्द होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए?
पूरी तरह से रद्द होनी चाहिए, और रद्द नहीं है पूरी तरह से HPSC, मेरी तो मैं मानना यह है कि HPSC हो या एचएसएससी हो, पूरी तरह से इसको पूरी तरह से रद्द करके और इसको दोबारा से जो है इसके ऊपर चर्चा करके किस तरह से क्राइटेरिया सेट करना चाहिए कि आप अफसर वहां पर कौन बैठा रहे हैं, किस तरह से है, ताकि पारदर्शिता इसके अंदर बन सके और युवकों के साथ खिलवाड़ करना बंद करे ये सरकार।
यानी ये बॉडी जो है दोनों ये भी भंग होनी चाहिए, इन्हें इस्तीफा देना।
बिल्कुल, इनको भंग करके इनको पूरा क्राइटेरिया सेट करा जाए कि किस तरह से जो है सही तरीके से ये किस तरह से ये काम कर सकें नए सिरे से। ये क्योंकि ये माइनिंग का, माइनिंग कह रही हूँ, ये माफिया जो है ये इतना जड़ों तक जा चुका है, वो मा, माफिया को आप जो है अगर लीपा पोती करेंगे और वो केवल एक नागर तक जाके अगर ये रुक गई पूरी की पूरी इंक्वायरी, तो आप नहीं जान पाएंगे कि असलियत क्या है।
किसानों के मुद्दे पर आप क्या कहेंगे? तीन कृषि कानून वापस हो गए, किसानों की मांग पूरी हो गई, लेकिन अभी केस वापसी जैसे मुद्दों को लेकर के, एमएसपी जैसे मुद्दों को लेकर के किसान अभी भी सड़क पर है। क्या इस मुद्दे को भी विधानसभा में ले जा रहे हैं आप?
एक साल से किसान जो है आंदोलनरत हैं। विधानसभा ने, हमारी विधानसभा, हरियाणा विधानसभा ने तीनों कृषि कानून पास करने के केंद्र को धन्यवाद प्रस्ताव पारित करके भेजा था, जिसमें विपक्ष ने बायकॉट करा था, हम लोगों ने बायकॉट करा था। अब मैं समझती हूँ जब केंद्र ने ही वो तीनों काले कानून वापस ले लिए हैं और धन्यवाद हरियाणा प्रस्ताव पास करके भेजा था, तो एक हमारे ऊपर एक कलंक लग गया ये। और ये इसको मिटाने के लिए एमएसपी जो है उसके ऊपर हम एक ध्वनि मत से पूरी तरह से सर्वसम्मति से, हम सर्वसम्मति से ये पास करके भेजें केंद्र को कि एमएसपी का कानून पूरी तरह से निर्धारित किया जाए, क्योंकि किसान भाइयों को जब तक एमएसपी की गारंटी आप नहीं देंगे, जब तक आपका जो वायदा आय दुगनी करने का है वो बिल्कुल ही जुमला सामने नजर आ गया है, वो जुमला के जुमला बन के रह जाएगा।
शुक्रिया बात करने के लिए। तो वो विधानसभा में प्रदेश के तमाम मुद्दों के साथ, क्षेत्र के तमाम मुद्दों के साथ साथ HPSC भर्ती के अंदर हाल ही में जो फर्जीवाड़ा हुआ है वह मुद्दा छाया रहेगा। इसी के साथ साथ एमएसपी का जो मुद्दा है किसानों का, उसको लेकर के भी हरियाणा विधानसभा के अंदर प्रस्ताव लाए जा सकते हैं विपक्ष की तरफ से, जिस तरीके से कांग्रेस की वरिष्ठ नेता Kiran Choudhary ने भी बताया। साथ ही साथ एनसीआर में जो पॉल्यूशन फैला हुआ है उसको लेकर के भी जो मुद्दा है वो विधानसभा के अंदर देखने के लिए मिलेगा। तो इन तमाम मुद्दों के साथ हंगामेदार पूरे तरीके से आगामी शीतकालीन सत्र रहने वाला है। chandigarh से कैमरामैन सुखपाल के साथ जितेंद्र चौधरी, Khabrain Abhi Tak.